नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। बीजेपी से बगावत करना पूर्व सीएम जगदीश शेट्टार को भारी पड़ गया। जी हां, जगदीश शेट्टार हुबली धारवाड़ सेंट्रल सीट से चुनाव हार गए हैं। उन्हें बीजेपी के महेश टेंगिनकाई ने बड़े अंतर से हरा दिया। शेट्टार बीजेपी की सरकार में मुख्यमंत्री रह चुके हैं, लेकिन इस बार टिकट ना मिलने से नाराज होकर पार्टी छोड़कर कांग्रेस में शामिल हो गए थे। कांग्रेस ने उन्हें उसी हुबली धारवाड़ सीट से प्रत्याशी बनाया था, जहां वे बीजेपी के टिकट पर विधायक थे। दिलचस्प बात यह है कि लिंगायत समुदाय के बड़े नेता कहे जाने वाले शेट्टार को उनके ही शिष्य के हाथों हार का सामना करना पड़ा। शेट्टार को हराने वाले बीजेपी के महेश टेंगिनकाई चुनाव प्रचार के दौरान खुद को उनका चेला बताते नजर आए थे। कर्नाटक में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष डीके शिवकुमार को जनता ने बड़ी जीत दिला दी। कनकपुरा सीट से उम्मीदवार डीके शिवकुमार 1.5 लाख वोटों से चुनाव जीते। ये उनकी लगातार आठवीं जीत है। डीके शिवकुमार मुख्यमंत्री पद के प्रबल दावेदार भी हैं। पूर्व सीएम और कांग्रेस नेता सिद्धारमैया भी चुनाव जीत चुके हैं। वे वरुणा विधानसभा सीट से चुनावी मैदान में थे। मतगणना के रुझानों में पिछड़ने के बाद भारतीय जनता पार्टी ने हार को स्वीकार कर लिया। उधर सीएम बसवराज बोम्मई ने नतीजों पर कहा कि वे जनादेश का सम्मान करते हैं और इसका विस्तृत अध्ययन करेंगे। हम देखेंगे कि कहां अंतर रह गया और लोकसभा में फिर वापसी करेंगे। केंद्रीय मंत्री शोभा करंदलाजे ने कहा कि लोकतंत्र में हार जीत बड़ी बात है, हमने अपनी हार स्वीकार की है, हम विपक्ष के नाते लड़ेंगे और हमारा लक्ष्य है कि 2024 लोकसभा चुनाव में हम सारी सीटें जीत जाएं। जैसा कि कुछ ऐसे नेता रहे जो चुनाव से पहले ही कांग्रेस में शामिल हो गए, जहां पर कहीं तो कांग्रेस को जीत मिली, खुशी भी है, लेकिन बीजेपी से निकलकर कांग्रेस में जाना कुछ नेताओं को भारी पड़ गया, क्योंकि उन्हें हार का सामना करना पड़ गया। ऐसे में उनके लिए तो दुख की बात है, लेकिन फिलहाल अभी कांग्रेस की खुशी का कोई ठिकाना नहीं है। तमाम अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें India News. धन्यवाद।